नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Rupesh Kumar Roy और आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग बात करेंगे Partnership अकाउंट का यूनिट 5, जिसमें है retirement of a partner. Retirement of a partner के बारे में आज हम लोग चर्चा करेंगे। इसका इंट्रोडक्शन क्या है और कैसे हम लोग इसका अकाउंटिंग ट्रीटमेंट करते हैं। रिटायरमेंट का मतलब क्या होता है कि पार्टनरशिप फर्म से छोड़ के चले जाना। ये भी बताएंगे रिटायरमेंट कितने तरह के होते हैं, कितने तरीक़ों से छोड़ के आदमी जा सकते हैं। अब आप बोलेंगे छोड़ना ही है तो तरीका क्या आजमाना, छोड़ दो। देखो, when partner one और more partner leave the firm और remaining partner continue to do the business. Business मतलब फर्म जो होता है, रिमेनिंग पार्टनर उस बिजनेस को चलाते हैं। देखो यहाँ पे अगर एक पार्टनर छोड़ के जाता है, सपोज यहाँ पे देखो तीन पार्टनर है और ये पार्टनर छोड़ के चले जाता है, मतलब रिटायरमेंट ले रहा है, और ये दोनों पार्टनर बिजनेस चला रहे हैं, तब इस केस में इस पार्टनर को हम लोग बोलेंगे रिटायरमेंट। अगर ऐसा होता है कि तीन पार्टनर है और एक पार्टनर छोड़ के चले जा रहा है और बिजनेस बंद हो गया, तो ऐसा केस में इसको हम लोग रिटायरमेंट नहीं बोलेंगे, इसको हम लोग बोलेंगे डिजोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म। जब तीनों पार्टनर, तीन में से एक पार्टनर छोड़ के चले जाए, ठीक है, और दो पार्टनर मिलके बिजनेस को चला रहे हैं, तब हम लोग क्या बोलेंगे, रिटायरमेंट। लेकिन अगर एक पार्टनर छोड़ के जा रहा है और ये बिजनेस बंद हो गया, तो ऐसे केस में हम लोग इसको रिटायरमेंट ऑफ अ पार्टनर नहीं बोलेंगे, डिजोल्यूशन ऑफ अ पार्टनर बोलेंगे। डिफिनेशन में सेम बात बोला है, कंटिन्यू टू do business. अगर एक पार्टनर या एक से ज़्यादा पार्टनर छोड़ के जाता है, मिनिमम दो पार्टनर रहने चाहिए पार्टनरशिप फर्म में। मिनिमम दो को छोड़ के बाद बाकी सभी पार्टनर छोड़ के चले जाते हैं और फिर भी बिजनेस चल रहा है, कंटिन्यू चल रहा है, दो पार्टनर मिल के चला रहे हैं, तो उसको हम लोग बोलेंगे retirement of a partner. Example बहुत अच्छा दिया है यहाँ पे, देख लो। Amit, Sunit and Ashu are partners in a firm due to some family problem. हम सभी के लाइफ में फैमिली प्रॉब्लम आते ही रहते हैं। Ashu want to leave the firm, the others partner decide to allow him to withdraw from the partnership. Other partner ने भी अलाउ कर दिया, ठीक है। अदर पार्टनर अगर अलाउ नहीं करते तो अशु कभी बिजनेस छोड़ नहीं सकता था। एडमिशन के टाइम में भी अदर पार्टनर का कंसेंट चाहिए और रिटायरमेंट के टाइम में भी अदर पार्टनर्स की कंसेंट चाहिए। लेकिन कुछ ऐसे प्रिविलेज है जहां पर अदर पार्टनर्स की कंसेंट नहीं चाहिए, वो हम लोग बात करेंगे। अशु की तो फैमिली प्रॉब्लम थी इसीलिए वो छोड़ के चले गए, लेकिन मोस्ट ऑफ केस में क्या होता है कि आदमी बूढ़ा हो जाता है या फिर उसका हेल्थ ख़राब रहता है या फिर बिजनेस के साथ, मतलब पार्टनर्स में जितने भी पार्टनर्स हैं उनके साथ ख़राब व्यवहार रहता है, दुर्व्यवहार होने की वजह से पार्टनर्स छोड़ के चले जाते हैं या बाद बाकी पार्टनर्स बोलते हैं आप रिटायरमेंट ले लीजिए।
ठीक है, ऐसे केस में retirement होता है। जब पार्टनरशिप में retirement आता है तो उसमें रिकंस्ट्रक्शन हम लोग करते हैं। रिकंस्ट्रक्शन मतलब कैपिटल फिर से देखते हैं, कम हुआ तो जो एग्जिस्टिंग पार्टनर है वो लेकर के आते हैं। फिर प्रॉफिट एंड शेयरिंग रेशियो में चेंजेस लाते हैं, गुडविल में चेंजेस लाते हैं। अब बात करते हैं कि पार्टनरशिप में जो retirement होते हैं वो तीन बेसिस पर retirement आते हैं। पहला, with consent of all partner. जब सब पार्टनर बोल दे कि आप चले जाओ, retirement ले लो, और उसका भी मन हो कि हम retirement ले लें, तब आप retirement ले सकते हैं। दूसरा बात है कि partners as per the term of agreement, आपसे एग्रीमेंट हुआ है कि आप इतने साल के लिए मेरे पार्टनर हैं, इसके बाद आप मेरे पार्टनर नहीं रहेंगे, तब जब एग्रीमेंट ख़त्म हो जाए तब आप चले जाइए। या फिर पार्टनरशिप एट will होता है कि जब मेरा मन करेगा तब हम रिजाइन मार के चले जाएंगे, इसको बोलते हैं पार्टनरशिप एट will. ठीक है, मतलब तीन तरह के retirement होते हैं, जब ऑल पार्टनर कंसेंट करें तब, या फिर एग्रीमेंट ख़त्म हो जाए तब, या फिर आपका मन ख़त्म हो जाए तब। Term and condition of partnership normally provide in the partnership deed. If they do not agree upon the partnership deed time on retirement, the time of retirement of following condition to be deal with. Retirement के लिए हम लोग पार्टनरशिप डीड में ऑलरेडी प्रोविजन बना के रख चुके होते हैं, लेकिन फिर भी अगर कोई दिक्कतें आता है तो हम लोग न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में, गुडविल में, adjustment of change in the value of asset and liability, liability और एसेट को चेंज करने के लिए हम लोग एक अकाउंट बनाते हैं जिसका नाम आपको मालूम होगा, एडमिशन ऑफ अ पार्टनर में हम लोग बनाए थे रिवैल्यूएशन, रिवैल्यूएशन अकाउंट, याद आया? हम्म। Treatment of reserve and accumulate profit, हम लोग बिजनेस के हेल्थ के लिए, जैसे हम लोग अपने स्वास्थ्य के लिए या अपने फ्यूचर बेनिफिट के लिए अपने सेविंग अकाउंट्स में पैसा रखते हैं ना, उसी तरह बिजनेस के हेल्थ के लिए, ताकि बिजनेस में कोई आपदा ना आए, उसके लिए हम लोग बिजनेस में रिजर्व रखते हैं या फिर एक्यूमुलेट प्रॉफिट का कुछ हिस्सा डाल के रखते हैं अलग जगह पे, ताकि बिजनेस में कोई भी दिक्कत आए तो बिजनेस अपने खुद के पैसे से अपना काम कर सके। Settlement of retiring partner dues, जितना भी ड्यूज है सेटलमेंट करना है, या तो कैश में कीजिए, बैंक में कीजिए या फिर इंस्टॉलमेंट में कीजिए, as per term and condition आप किसी भी तरीके से कर सकते हैं। New capital of the continuing partner, continuing partner का न्यू कैपिटल अगर डिक्रीज करता है तो फिर से वो लेकर के आएगा, इंक्रीज करता है तो ठीक है, कोई बात नहीं। न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो मतलब हम लोग गेनिंग रेशियो, एडमिशन के टाइम में हम लोग क्या करते थे, सेक्रीफाइसिंग रेशियो, लेकिन यहाँ पर गेनिंग रेशियो करेंगे। क्यों? क्योंकि जो एग्जिस्टिंग पार्टनर है, तीन आदमी बिजनेस करता था और एक आदमी चला गया, तो इसका भी प्रॉफिट का हिस्सा तो इन दोनों को ही मिलेगा ना।
तो क्या हुआ, इन दोनों को फ़ायदा हुआ या नुकसान हुआ? गेनिंग हुआ। अगर ये एडमिशन लेता तो इन दोनों को शेयर अपना निकाल निकाल के देना पड़ता, तो इन लोग क्या करता, सेक्रीफाइस करता। लेकिन यहाँ पर ये लोग तो गेन कर रहे हैं। रिटायरिंग पार्टनर अपना शेयर उन लोगों को दे देता है और अपना हिस्सा लेके चले जाता है। तो इसको हम लोग कैलकुलेट करने के लिए new ratio minus existing ratio, existing ratio मतलब ओल्ड रेशियो, ओल्ड रेशियो से माइनस करेंगे तो हमारा गेनिंग रेशियो आ जाएगा। ओके, इंट्रोडक्शन में कोई दिक्कत तो नहीं आनी चाहिए आपको। शॉर्ट क्वेश्चन है, इसके शॉर्ट क्वेश्चन भी देख लेते हैं। What do you mean by the retirement of a partner? Retirement of a partner से क्या समझते हैं? Retirement of a partner means that partner cease, मतलब stop to be partner of the firm. अपना पार्टनर होने का जो दावा होता है पार्टनरशिप फर्म में, वो रोक देता है, बंद कर देता है, बोलता है अब हम अब तुम्हारे पार्टनर फर्म का पार्टनर नहीं रहे। That is simple. What is gaining ratio? जब एग्जिस्टिंग पार्टनर अपना शेयर छोड़ करके रिटायरिंग पार्टनर जो होता है अपना शेयर एग्जिस्टिंग पार्टनर्स को दे के जाता है, उसको बोलते हैं gaining ratio. The gaining ratio in which remaining partner acquire the share of retiring partner is called the gaining ratio. Calculation of gaining ratio is necessary particular when the retiring partner share of goodwill reserve to be adjusted. Goodwill का पैसा और रिजर्व का पैसा वो लोग ले करके अपना कैपिटल के साथ में रिटायरिंग पार्टनर लेके चले जाते हैं। If you have any doubts you can WhatsApp me और comment. What is the goodwill adjust in the books of firm when the partners retiring from partnership? Goodwill का क्या ट्रीटमेंट करते हैं हम लोग? रिटायरिंग पार्टनर को हम लोग दे देते हैं टू अपना। Accounting treatment for goodwill when the partners retire और डाई, दोनों केस में सेम ट्रीटमेंट होता है। His share of profit is taken over by the remaining partner. जो भी उसका शेयर होता है रिमेनिंग पार्टनर ले लेते हैं, तो रिमेनिंग पार्टनर को प्रॉफिट हो गया ना, उसको हम लोग बोलेंगे gaining. The remaining partner then compensate the retiring partner. Compensate का मतलब होता है जो भी उसका प्रॉफिट या फिर हिस्सा बनता है वो एग्जिस्टिंग पार्टनर्स बियर करेगा in the form of goodwill of their gaining ratio. जो उसका गेनिंग रेशियो था उसका गुडविल उसको भरेगा, ठीक है, उनके गेनिंग रेशियो में उसका गुडविल जो भी है वो भरपाई किया जाएगा। Following entry will be record in the purpose. Retiring partner capital account debit to retiring और deceased partner capital account. Remaining partner, यहाँ पे एग्जिस्टिंग पार्टनर भी हम लोग एग्जिस्टिंग पार्टनर जो है उनका कैपिटल अकाउंट।
रिमेनिंग पार्टनर को एग्जिस्टिंग पार्टनर भी बोलते हैं। जो एग्जिस्टिंग पार्टनर है उनका कैपिटल अकाउंट डेबिट करेंगे, क्योंकि वो जो गेन कर रहे हैं उसके लिए तो पैसा देंगे ना, और जो रिटायरिंग पार्टनर है वो अपना पैसा लेके चले जाएगा। गुडविल का प्रीमियम हम लोग देके चले छोड़ देंगे उसको। What is the necessary to revalue asset and release reassess liability at the time of retiring of a partner. Revaluation of asset and reassessment of liability के लिए हम लोग एक अकाउंट बनाते थे जिसका नाम क्या था, रिवैल्यूएशन अकाउंट। रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाते हैं। रिवैल्यूएशन अकाउंट हम लोग एडमिशन, डेथ, रिटायरमेंट तीनों ही केस में बनाते हैं, या एडमिशन कम रिटायरमेंट डेथ के टाइम में भी बनाते हैं। डिस्टिंक्शन बिटवीन सेक्रीफाइसिंग रेशियो और गेनिंग रेशियो। सेक्रीफाइसिंग रेशियो क्या है और गेनिंग रेशियो क्या है? सेक्रीफाइसिंग रेशियो में old ratio minus new ratio करते हैं और गेनिंग रेशियो में new ratio minus old ratio करते हैं। Sacrificing ratio is the ratio which the old partner make a sacrifice of their share in favour of incoming partner. और यहाँ पे gaining ratio is the ratio in which the remaining partner gain out, remaining partner gain out of the share remaining और डिकीज पार्टनर, रिटायरिंग पार्टनर और जो मरे हुए पार्टनर है उनसे लेकर के अपना हिस्सा भर लेता है। इसको बोलते हैं सेक्रीफाइसिंग और gaining ratio. Calculation on the time of admission of a partner. Sacrificing ratio को, सेक्रीफाइसिंग रेशियो हम लोग एडमिशन के टाइम पे लिख कैलकुलेट करते हैं और रिटायरमेंट और डेथ के टाइम पर हम लोग गेनिंग रेशियो को कैलकुलेट करते हैं। Why profit and loss suspense account is prepared? Profit and loss suspense account prepared and adjust outgoing partners, retire or deceased partner, share of profit between the date of balance sheet and the date of retirement or death when there is no changes in profit sharing ratio or remaining continuing partner. हम लोग profit and loss suspense account इसीलिए बनाते हैं ताकि जो आउटगोइंग पार्टनर है, आउटगोइंग पार्टनर मतलब जो पार्टनर मर गए या जो पार्टनर फिर रिटायर ले लिए, उनका शेयर ऑफ प्रॉफिट को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए ये डिफरेंस होता है डेट ऑफ बैलेंस शीट जो बनाए लास्ट पिछले साल का बैलेंस शीट और इस साल में वो किस डेट को डेथ हुए या किस डेट को रिटायरमेंट लिए। Giving journal entry distribution of general reserve और retirement of a partner. The following entry will be pass. General reserve account debit to partners capital account. Name two method paying dues on the retirement partner. दो मेथड है, या तो एक बार में उसका पैसा क्लियर कर दो या फिर इंस्टॉलमेंट में पैसा कर दो।
In three item which are in include at the time of calculating retiring partners interest in the firms. Three item बोला है which are include in the calculating retiring partners interest. Opening balance of capital और current account in the retiring partner, share revaluation account और शेयर रिजर्व और एक्यूमुलेट अकाउंट। इन तीनों का पैसा जो भी होगा या तो उसको लमसम में दे दो या फिर जो पार्ट है उसके ऊपर मैं इंटरेस्ट कैलकुलेट करके इंस्टॉलमेंट वाइज देते रहो। Okay, now journal entry. Journal entry for increase in the value of asset. जब वैल्यू का एसेट का वैल्यू इंक्रीज करता है तो हम लोग क्या करते हैं, रिवैल्यूएशन अकाउंट के क्रेडिट साइड में लिखते हैं बाई एसेट अकाउंट। तो asset account debit to revaluation account, increase in the value of asset. Decrease in the value of asset रहेगा तो revaluation account debit to asset, उल्टा कर देंगे। Increase in the value of liability, revaluation account debit to liability. Decrease in the value of liability, liability account debit to revaluation account. Profit on revaluation, revaluation account debit to partners capital account. जो भी प्रॉफिट होता है रिवैल्यूएशन में वो पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट के क्रेडिट में ट्रांसफर कर दिया जाता है। अगर लॉस होता है तो डेबिट कर दिया जाता है। इसीलिए, इसीलिए partners capital account debit to revaluation account. Distribution of under distributed profit and reserve. Undistributed profit and reserve, जो अनडिस्ट्रीब्यूटेड मतलब जो अभी तक प्रॉफिट एंड रिजर्व बांटा नहीं गया, तो जो बांटा नहीं गया तो पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट ही लेंगे, कैपिटल में क्रेडिट होगा, ठीक है। Reserve and profit and loss account debit to partners capital account. Distribution of undistribution loss, loss मतलब कैपिटल गिरेगा तो कैपिटल क्या होगा, डेबिट हो जाएगा, and profit and loss account loss. Payment in lump sum, retiring partner को हम लोग जब लमसम अमाउंट में पेमेंट करते हैं तो क्या लिखते हैं, retiring partner capital account debit to cash या फिर बैंक, या फिर कैश देंगे या तो बैंक देंगे या चेक देंगे या फिर ऑनलाइन ट्रांसफर करेंगे, तो कहीं भी होगा तो बैंक से ही जाएगा। Other part payment in cash और balance transfer in his और हर लोन अकाउंट। यहाँ पे देखो ऊपर में लिख दिए हैं retiring partner capital account debit to cash in bank या to retiring partners loan account, ठीक है। या तो हम लोग डायरेक्ट पेमेंट कर देंगे या कुछ पेमेंट करेंगे और कुछ लोन में डाल देंगे, तो भी ये एंट्री लिखेंगे। Total amount due transfer to loan, total amount due है, रिटायरिंग पार्टनर कैपिटल अकाउंट पूरा और पार्टनर्स लोन अकाउंट डेबिट।
जो पार्टनर रिटायर हुआ और उसका अमाउंट हम लोगों ने लोन में डाला तो उसको क्या देंगे हम लोग, इंटरेस्ट प्रोवाइड करेंगे। तो इंटरेस्ट हमारे लिए क्या है, एक्सपेंस है, इसीलिए interest account debit to retiring partners loan account. For payment of installation, payment of instalment, instalment का पेमेंट करेंगे तो क्या लिखेंगे, retiring partner loan account debit to cash और बैंक अकाउंट। अब यहाँ से सम्स आ रहा है, सम्स चलो करते हैं। यहाँ पे हम लोग को निकालना है सेक्रीफाइसिंग रेशियो, कौन पार्टनर सेक्रीफाइस किया और कौन पार्टनर गेन किया है, ठीक है। ये खत्म होने के बाद ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल करेंगे, फिर उसके बाद में गुडविल आज करके ख़त्म कर देंगे, ठीक है।